हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं cpc में सिविल प्रकिया संहिता 1908 में डिक्री के बारे में, यानी कि आज्ञप्ति के बारे में, जो धारा दो दो में परिभाषित है। तो cpc में यानी कि सिविल, सिविल प्रकिया संहिता 1908 में डिक्री, ठीक है, डिक्री के बारे में यानी कि आज्ञप्ति के बारे में, आज्ञप्ति के बारे में जो सी cpc की धारा की धारा दो दो में परिभाषित है। इसकी परिभाषा, परिभाषा धारा दो के उपखंड दो में दी गई है। आज की इस वीडियो में हम कौन-कौन से बातें बताएंगे वो कंटेंट देख लीजिए। पहले बताएंगे डिक्री की परिभाषा, डिक्री की परिभाषा, फिर बताएंगे डिक्री के तत्व, डिक्री के तत्व, और उसके बाद बताएंगे डिक्री के प्रकार, डिक्री के प्रकार, डिक्री के प्रकार। दो प्रकार की डिक्री होती है, प्रारंभिक और दूसरी अंतिम, ठीक, अंतिम। और उसके बाद बताएंगे प्रारंभिक, प्रारंभिक डिक्री व अंतिम डिक्री में अंतर, डिक्री में अंतर। और उसके बाद बताएंगे उससे संबंधित कुछ अन्य बातें, ठीक है, कुछ अन्य बातें भी डिक्री से संबंधित बताएंगे। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट भी किया करें। अब देखिए परिभाषा, डिक्री की परिभाषा क्या है। डिक्री परिभाषा, डिक्री से ऐसे अन्य निर्णय की औपचारिक अभिव्यक्ति अभिप्रेत है जो कि बाद में के सब या किन्हीं विवादास्पद विषयों के संबंध में पक्षकारों के अधिकारों को वहाँ तक निश्चायक रूप से अवधारित करता है जहाँ तक कि उसे अभिव्यक्त करने वाले न्यायालय के संबंध हैं।
और वह प्रारंभिक या अंतिम हो सकेगी। इसके अंतर्गत वाद पत्र की अस्वीकृति और धारा 144 के अंतर्गत किसी प्रश्न का अवधारण भी समझा जाएगा, किंतु उसमें दो बातें दो बातें हैं। ऐसा कोई न्याय निर्णय नहीं होगा जिसकी अपील आदेश की तरह होती है। दूसरा, चूक के लिए खारिज करने का कोई आदेश होगा। देखिए आज्ञप्ति के तत्व। आज्ञप्ति के जो तत्व हैं वो पहला तत्व ये है कि डिक्री के लिए न्याय निर्णय की औपचारिक अभिव्यक्ति आवश्यक है। पहली चीज़ है उसमें तत्व में औपचारिक अभिव्यक्ति, ठीक है, औपचारिक अभिव्यक्ति न्याय निर्णय में। दूसरा तत्व है, ये तत्व है, दूसरा तत्व है कि न्याय निर्णय के मामला, जो मामला है न्याय निर्णय का जो मामला वो न्यायालय के समक्ष लंबित मामलों में किया जाना है, जो न्यायालय के समक्ष मामले होंगे, ठीक है, न्यायालय के समक्ष। तीसरा तत्व है न्याय निर्णय के द्वारा मामले के विवादग्रस्त विषयों में से सब या किसी एक के संबंध में पक्षकारों को अधिकारों, जो अधिकार है उन अधिकारों का आधारित किया जाना, ठीक, उसमें से अधिकारों के बारे में एक अधिकार एक भाग पर या अन्य पर भी, ठीक, एक विषय पर या अन्य विषय पर। चौथा है न्याय निर्णय निश्चायक होना, न्याय निर्णय निश्चायक होना, निश्चायक होना। और पांचवा है ऐसा न्याय निर्णय का किसी सिविल या राजस्व न्यायालय के द्वारा किया जाना। ये जो डिक्री का मामला है वो सिविल मामले न्यायालय में होगा या राजस्व के मामले में होगा, ये क्रिमिनल में नहीं होता है, ठीक, क्योंकि हम सिविल प्रक्रिया संहिता सीख रहे हैं, इसीलिए ये न्याय निर्णय वो सिविल या राजस्व न्यायालय के द्वारा ही किया जाना। देखिए प्रकार, इसके दो प्रकार हैं, डिक्री के दो प्रकार हैं, एक प्रारंभिक है और दूसरी अंतिम होती है। अब पहले प्रारंभिक डिक्री देखिए, वह डिक्री वह डिक्री जिसमें न्यायालय किसी विवादास्पद विषय में पक्षकारों के अधिकारों को निर्धारण करता है, निर्धारण तो करता है परंतु वाद का पूर्ण रूप से निपटारा नहीं करता है, क्योंकि वाद का पूर्ण रूप से जो निपटारा है, जो पूर्ण रूपेण निपटारा किया जाएगा वो पूर्व और भी कार्रवाइयाँ की जाती हैं। कहने का मतलब है जो प्रारंभिक डिक्री है उसमें आपके अधिकारों को कुछ बता दिया जाता है, लेकिन कुछ कार्रवाइयाँ अधूरी रहती हैं जो बाद में न्यायालय द्वारा पूरी की जाती हैं।
प्रथमतः पक्षकारों के अधिकारों पर न्याय निर्णय करना होता है और इस, उसके बाद अपने हाथों में तब तक कुछ समय के लिए रोकना पड़ता है जब तक कि इस स्थिति में नहीं आप आ जाता कि बाद में अंतिम डिक्री पारित करे, इसीलिए रोका जाता है। इसीलिए प्रारंभिक डिक्री पहले दी जाती है, बाद में अंतिम होती है। तो प्रारंभिक डिक्री में कौन-कौन से मामले आते हैं, ध्यान से सुनिए उसे। पहला है कब्जा, ठीक, कब्जा इधर लिख रहा हूँ मैं। कौन-कौन से मामले आते हैं इसमें प्रारंभिक डिक्री में? पहला है कब्जा, कब्जा वाले मामले, ठीक। किराया, किराया वाले जो मामले होते हैं, किराया वराया के विवाद होते हैं, वो मामले इसी में आते हैं। मध्यवर्ती लाभों के लिए बात किया था, वो भी इसी में आते हैं। प्रशासनिक वाद, प्रशासनिक जो वाद होते हैं वो भी प्रारंभिक डिक्री में आते हैं। अग्र किरायाधिकार के लिए वाद, अग्र किरायाधिकार के लिए जो बा जो वाद होते हैं वो भी इसी में आते हैं, ठीक है। भागीदारी की समाप्ति के लिए वाद, जो भागीदारी है उसकी समाप्ति के लिए, भागीदारी की समाप्ति के लिए भी जो वाद होते हैं वो भी इसी में आते हैं, ठीक। मालिक और अभिकर्ता के बीच के हिसाब का वाद, मालिक व अभिकर्ता, जो अभिकर्ता हैं उनके बीच में जो हिसाब होता है वो वाद भी इसी में आता है प्रारंभिक डिक्री में। छठा है विभाजन तथा पृथक कब्जे के लिए वाद, विभाजन के लिए या पृथक करने के लिए भी वाद इसी में आता है। प्रोबंध वाद भी इसी में आते हैं। बंधक संपत्ति के विक्रय का वाद भी इसमें आता है। बंधक मोचन से संबंधित वाद भी इसी प्रारंभिक डिक्री पारित की जाती है। इन इतने जो मामले बताए हैं इन मामलों में मामलों में प्रारंभिक डिक्री पारित की जाती है। ये अंतिम डिक्री न्यायालय द्वारा वाद का पूर्ण रूप से निपटारा करने वाली डिक्री अंतिम डिक्री होती है। पूरी तरीके से वाद का निपटारा हो जाता है इसमें। प्रारंभिक डिक्री में अधूरा रहता है, लेकिन इसमें जो निपटारा होता है वो पूर्ण हो जाता है, अंतिम हो जाता है, इसीलिए अंतिम डिक्री कहलाते हैं, कहलाती है ये। कोई भी आज्ञप्ति अंतिम आज्ञप्ति हो जाती है यदि वह सक्षम न्यायालय द्वारा पारित की गई हो और उसके विरुद्ध कोई अपील समस्थित नहीं की गई हो, तब वो अंतिम डिक्री होती है। किसी विभाजन के मामले में प्रारंभिक आज्ञप्ति होने के पश्चात यदि कोई ऐसी बात परिलक्षित हो जिसका न्याय आवश्यक हो तो न्यायालय इस प्रकार के अनुसार प्रारंभिक आज्ञप्ति कर सकेगा, किंतु इस प्रकार का जो सुधार है तभी किया जा सकेगा जब अंतिम आज्ञप्ति पारित ना ना हो जाए। ठीक, अन्य बातें देखिए इसमें मैंने कहा था राजीनामे के जो आधार पर डिक्री है, राजीनामे के आधार पर जो पारित डिक्री है वो डिक्री मानी जाती है, वो डिक्री के अर्थों में आती है। वाद को खारिज करने वाला आदेश, अगर कोई वाद दायर किया है और खारिज कर दिया गया है तो वो डिक्री माना जाएगा। ऐसे आदेश के विरुद्ध संहिता की धारा 115 के अंतर्गत पुनरीक्षण हेतु आवेदन नहीं किया जा सकता। ऐसा आदेश छियानवे के अंतर्गत अपील योग्य है। प्रतिभूति का आदेश, जो प्रतिभूति का आदेश होता है वो डिक्री नहीं होता, वो डिक्री परिभाषा में नहीं आता। अच्छा, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम के अंतर्गत न्याय निर्णय वो भी डिक्री में नहीं आता है। तो ये विशेष बातें जो मैंने बताई हैं ये इसमें नहीं आती हैं। दोनों में अंतर देखिए, प्रारंभिक डिक्री और अंतिम डिक्री में अंत, अंतर देखिए। प्रारंभिक डिक्री में अभिनिश्चित किया जाता है कि क्या किया जाना है, और अंतिम डिक्री में, अंतिम डिक्री में परिणाम का उल्लेख रहता है, क्या परिणाम निकला। जो प्रारंभिक डिक्री द्वारा प्राप्त किया होता है, प्रारंभिक जो डिक्री होती है वो अंतिम डिक्री पर निर्भर नहीं होती, जबकि अंतिम डिक्री होती है वो प्रारंभिक डिक्री पर निर्भर होती है, बिल्कुल। और प्रारंभिक डिक्री में विनिश्चित किया गया अधिकार अंतिम और निश्चायक होते हैं और अंतिम डिक्री में उन्हें चुनौती नहीं दी जा सकती। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की प्रारंभिक और अंतिम डिक्री यानी कि डिक्री के बारे में। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।